चलिए अब शुरू करते हैं पांचवा अध्याय, लिंग। आज मेरे छोटे भाई का जन्मदिन है। घर पर चाचा, चाची, बुआ, फूफा, मामा, मामी आए हैं। उनके एक मित्र ने उसे मोर मोरनी की तस्वीर उपहार में दी है। दादा दादी ने उसे साइकिल दिलाई है। बच्चों, उपर्युक्त वाक्यों के रंगीन शब्दों में से भाई, चाचा, फूफा, मामा, मोर व दादा पुरुष जाति का बोध करा रही हैं तथा चाची, बुआ, मामी, मोरनी व दादी स्त्री जाति का बोध करा रही हैं। पुरुष या स्त्री जाति का बोध कराने वाले शब्द लिंग कहलाते हैं। लिंग हमारे दो प्रकार के होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। पुल्लिंग शब्द का वो रूप जिसे पुरुष जाति का बोध होता है उसे पुल्लिंग कहते हैं। जैसे धोबी, बैल, राजा, शेर, नर, हाथी, लेखक, चूहा, ये सभी पुल्लिंग शब्द हैं। स्त्रीलिंग वह शब्द जिससे कि स्त्री जाति का बोध होता है वह स्त्रीलिंग कहलाते हैं। जैसे धोबिन, गाय, रानी, शेरनी, नारी, हथनी, लेखिका, चुईया, ये सभी स्त्रीलिंग शब्द हैं। दिनों, महीनों, पहाड़ों, पेड़ों, ग्रहों, देशों और समुद्र के नाम अधिकांश पुल्लिंग होते हैं। भाषा, नदियों, तिथियों, सड़कों, गाड़ियों, शक्ति सूचक नाम, बोलियों व लिपियों के नाम अधिकांश स्त्रीलिंग होते हैं। कुछ शब्दों में नर या मादा लगाकर पुल्लिंग या स्त्रीलिंग शब्द बना सकते हैं, जैसे खरगोश का मादा खरगोश, तितली का नर तितली। कुछ संज्ञा शब्द स्त्री तथा पुरुष के लिए समान रूप में प्रयोग किए जाते हैं, जैसे खिलाड़ी, राष्ट्रपति, मंत्री, प्रधानमंत्री, डॉक्टर आदि।
बच्चों, अब नीचे कुछ पुल्लिंग शब्द दिए गए हैं व उनके स्त्रीलिंग शब्द दिए गए हैं, इन्हें आपको याद करना है। क्रिया शब्द से हम लिंग की पहचान कर सकते हैं, जैसे गाड़ी खड़ी है, इससे पता चल रहा है कि ये स्त्रीलिंग है। हवा बह रही है, ये भी स्त्रीलिंग है। पेड़ गिर गया, ये पुल्लिंग है। मकान बड़ा है, ये भी पुल्लिंग है। विशेषण से भी हमारे लिंग की पहचान होती है, जैसे लंबा पेड़ झुक गया, ये हमारा पुल्लिंग हो गया। नीली कार खराब हो गई, ये हमारा स्त्रीलिंग हो गया। निर्जीव वस्तुओं के लिंग को पहचान उनके साथ प्रयोग क्रिया एवं विशेषण से हो सकती है। पुल्लिंग में हमारे आते हैं जहाज, ताला, टमाटर, ठंडा, डमरू, नमक, फल, बीज, भवन, शीशा, सेब, अंगूर, अखबार, अचार, घड़ा, अनाज, अनार, कंगन, कैश, कुआं, केला, छप्पर। स्त्रीलिंग शब्द हैं तलवार, तोप, दवात, नहर, नदी, नाक, बंदूक, बोतल, मिर्च, मेज, रजाई, स्याही, अंगूठी, आग, अदालत, कक्षा, गली, गुफा, चट्टान, चांदी, चीनी, छत, जेब। चलिए अब आते हैं अभ्यास माला पर। पहला है, इसमें हमें सही विकल्प को चुनना है। पुरुष या स्त्री जाति का बोध कराने वाले शब्दों को कहते हैं लिंग। इनमें पुल्लिंग शब्द हैं।
कमीज। लिंग की पहचान क्रिया से भी होती है। मोर और मोरनी नाच रहे हैं। अब आते हैं दूसरे पर। इसमें हमें निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। ये आपको स्वयं करना है। अब आते हैं तीसरे पर। पुल्लिंग व स्त्रीलिंग शब्दों का उचित मिलान करना है। छात्र, छात्रा, चुआ, चुईया, भाई, बहन, पिता, माता, बैल, गाय। अब आते हैं चौथे पर। इसमें हमें निम्नलिखित शब्दों के लिंग बताने हैं। जहाज़ पुल्लिंग, अदालत स्त्रीलिंग, बंदूक स्त्रीलिंग, बोतल स्त्रीलिंग, छप्पर पुल्लिंग, ठंडा पुल्लिंग, केश पुल्लिंग, मिर्च स्त्रीलिंग, केला पुल्लिंग, नहर स्त्रीलिंग। अब आते हैं पांचवे पर। नीचे दिए गए शब्दों के पुल्लिंग वर पहेली से ढूंढ कर लिखने हैं। शेरनी का शेर, नागिन का नाग, बकरी का बकरा, नौकरानी का नौकर, नायिका का नायक, बहन का भाई, महारानी का महाराजा, अध्यापिका का अध्यापक, हथनी का हाथी, सुनारिन का सुनार।